हलो फ्रेंड आपका हमारे फार्मेसी चैनल में वेलकम हैं फ्रेंड जैसे को पता है कि इस चैनल के मादधियम से हम अलोबर इंडिय की परामेडिकल फार्मा अंडर्शी विकेंशिव कबर करते हैं उसके साथ जो परामेडिकल अपार्मेंट में योदी कोई नीवमेंड मेंट आती है उसके रिगार्डिंग कम्पलीं इंपरमिशिएं प्रोवाइड कर आते हैं यदि आपको कोई भी आपको एक informative वीडियो चाहिए किसी भी topic वा तो आप हमें comment section बता सकते हैं आज हम आपको बताएंगे कि जो आप registration number है अपका as a registered pharmacist का जो आपको अपनी respective state pharmacy council से मिला है उस पे एक registration number होता है उस number की माद्यम से आप यह जान सकते हैं कि आप एक register pharmacist है या नहीं है वो भी pharmacy counseling of India की official website के माद्यम से इसका हम complete procedure बताएंगे वीडियो को skip मत करना यह बहुत ज़्यादा important और informative वीडियो रहने वाली है all over India के pharmacist के लिए ठीक है friends complete procedure बताएंगे ठीक है देखे simply आपको एक chrome browser पर आपको एक website पर आना है जैसे simply आप देख पारेंगे pharmacist list enter registration number to search तो आपको अपना यहाँ पर क्या करना है कि registration number जो है वो fill करना है उसका complete procedure भी बताएंगे कि आप official website कैसे सर्च करेंगे आप वीडियो में बने रहीएगा आपको एक पहले procedure बताएंगे यहाँ पर आपको क्या करना है अपना जो registration number है जो respective state pharmacy council से आपको इसू कराया रहा है बहुत सारे candidate को क्या है कि अपना registration number आने से पहले ही respective state pharmacy council से उनका registration number आपको मिल जाता है किसी भी link की थरू तो आप उसे चेक कर सकते हैं कि आप registered हो चुके हैं या नहीं हो चुके हैं क्योंकि आप जो है modern age में बहुत सारे काम हैं वो क्या digital portal के मादियम से हो रहे हैं तो digital portal के मादियम से आप कैसे search कर सकते हैं इक कैनिडिट का हमारे पास में registration number है और जो कि अभी अभी हुआ है उसका जो registration number है वो हमने फिल कर दिया है simply आप यहां पर देख पा रहे होंगे और simply search पर click कर देंगे सर्च पर जैसे ही आप click करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफिज उपन हो जाएगा नीचे आप देख पा रहे होंगे दिए कि registration number उनका जो नोने इंटर किया है वो यहां पर mention हो गया है और फार्मासिस्ट नेम जो यहां पर mention है फादर स्रेम जो पर रजिस्टर्ट फार्मासिस्ट है वो यहां पर उनका फादर्स नेम क्या है एडर्स नेम का क्या है कि उनका एडर्स जो है officially जो registration number में वो यहां पर mention है तो इससे ऐसे पता लगता है कि आप registered फार्मासिस्ट हो चुके हैं तो simply आप ऐसे सर्च कर सकते हैं अब आपको procedure बताते हैं कि जो official website मिलेगी कहां से आपको official website फार्मासिस्ट लिस्ट चेक के नाम स है डारेट आपका इसी तरीके से सो होने लगेगा ठीक है फैंस इस तरीके से आप इसका procedure फॉलो करेंगे यदि आपको कोई query यह तो comment section बताइएगा हम इस चैनल के माद्द हम से all over इंडिया की paramedical की vacancy different department होते हैं lab technician, pharmacist, nursing तो सभी paramedical department की vacancy उसके सासा paramedical department की amendment उसके सासा उ उसकी new informative वीडियो को upload करते रहते हैं आपको यह informative वीडियो कैसी लगे हम comment section बताइएगा टेलिगाम चैनल का link वीडियो की description में डाल देंगे, वहाँ से आप इजली में टेलिगाम चैनल को जोन कर पाएंगे, ठीक है फैंट, thank you